नमस्कार दोस्तों, आज के लेक्चर लेक्चर में सभी का स्वागत है। आज हम एग्जाम्पल नंबर पाँच करेंगे, कल अधूरा रह गया था पिछले वीडियो में। एग्जाम्पल नंबर पाँच, डेल की घात n sine A x plus B का मान ज्ञात करें। तो del sine A x plus B, पहले सबसे पहले डेल ऑपरेट करेंगे sine A x plus B पर। तो डेल ऑपरेट करवाएंगे तो एक्स की जगह ए एक्स प्लस एच हो जाएगा और उसके बाद माइनस का ये एज it is function होगा। तो sine A x plus h plus B minus का sine A x plus B हो गया। अब देखिए, अब आगे क्या करेंगे, sine A minus sine B का फॉर्मूला लगाएंगे। Two cos A plus B upon two sine A minus B upon two. तो टू कोस ए कितना है इसमें, ये पूरा ए है, ए और बी ये है, तो A plus B upon two into sine A minus B upon two. इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो आएगा two cos A x plus B plus A h upon two sine A h upon two. Two sine A h upon two sine sine A x plus h plus A x plus B plus A h upon two plus pi upon two. अब लगाएंगे साइन का फॉर्मूला। साइन का फॉर्मूला लगाएंगे तो sine pi by two plus theta बराबर कोस थीटा होता है। तो two sine A h plus A h upon two sine A x plus B plus pi plus A h plus upon two. अब डेल स्क्वायर ऑपरेट करेंगे, ये तो del sine A x plus B का मान आ गया। अब इस पर डेल स्क्वायर ऑपरेट करेंगे sine A x plus B पर, तो डेल स्क्वायर को डेल इंटू डेल लिख सकते हैं sine A x plus B, और del sine A x plus B का मान ये निकाला था अभी, ये पूरा एज it is लिख देंगे और इस पर ऑपरेट करेंगे डेल। तो डेल ऑपरेट करवाने पर क्या आता है, two sine A h upon two constant को बाहर ले लिया और डेल इस पूरे फंक्शन पर ऑपरेट करवा दिया। तो sine A x plus B पर ऑपरेट करवाएंगे सबसे पहले, तो sine A x plus A h यानी एक्स प्लस एच और प्लस का बी पड़ा ही था इसमें, और plus pi plus A h upon two, फिर माइनस हो जाएगा sine A x plus B plus pi upon two plus A h. अब देखिए two sine A h upon two constant है, उसके बाद में कॉस में चेंज कर दिया वापस टू कॉस, जैसे कॉस में चेंज किया था sine A minus sine B को, अब ए ये पूरा अंदर वाला है और बी ये पूरा अंदर ब्रैकेट वाला है, तो इन दोनों को जोड़ेंगे तो two cos A plus B upon two into sine A minus B upon two. अब बड़ी ध्यान से इन दोनों को सोल्व करना है, तो सोल्व करने पर आसानी से आ जाएगा two sine A h upon two, ये कांस्टेंट कांस्टेंट है। उसके बाद में क्या करेंगे, cos A x plus B plus pi plus A h upon two plus A h upon two.
अब आगे देखिए two sine A h upon two और two sine A h upon two, ये तो है दोनों constant. Sine A x plus b plus pi plus a h upon two plus a h upon two plus pi by two आ जाएगा, इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो ठीक है। इस कॉस को साइन में चेंज कर दिया, कॉस थीटा बराबर sine pi by two plus theta होता है उससे। अब देखिए two sine A h upon two, two sine A h upon two sine A x plus b plus two bracket में pi plus a h upon two, इस प्रकार से इन दोनों को डिवाइड कर लेंगे। अब देखिए ये दोनों तो हो जाएंगे स्क्वायर, मल्टीप्लाई होंगे तो, और साइन का साइन एज इट इज़ है, और अंदर पड़ा a x plus b plus two pi plus a h upon two. तो इसी प्रकार से डेल क्यूब निकालेंगे, ये डेल स्क्वायर था, del square sine A x plus b था, और अब निकालेंगे del cube sine A x plus b. तो डेल क्यूब निकालेंगे तो हमारे पास एक पैटर्न आ गया, del sine A x plus b क्या आया था, two sine A h upon two, ठीक है, उस पर घात थी एक, और डेल स्क्वायर में घात क्या है, दो है। फिर sine A x plus b as it is है, pi plus a h upon two, इसके आगे था एक और इसमें आगे है दो, कुल मिला के पहले वाले की तो घात चेंज हो रही है और अंदर pi plus a h upon two में आगे दो की गुणा हो रही है, तो इसमें चेंज कर देंगे, सिर्फ डेल क्यूब है तो इसकी घात तीन कर देंगे और अंदर गुणा दो है तो इसमें गुणा तीन कर देंगे। उसी प्रकार से डेल की पावर अन का निकालेंगे तो ये तो सेम एज इट इज़ रहेगा, इस पावर की जगह अन पावर आ जाएगी और इस थ्री की जगह अन आ जाएगा। तो इस प्रकार से क्वेश्चन की समाप्ति होती है एग्जाम्पल नंबर पाँच की। एग्जाम्पल नंबर छः, डेल कोट टू की पावर एक्स, तो डेल कोऑपरेट करवाएंगे कोट टू की पावर एक्स पर, तो कोट टू की power x plus h minus cot two की पावर एक्स, तो कोट टू की power x plus h minus, अच्छा कोट को चेंज कर दिया कोस अपॉन साइन में, कोस अपॉन साइन में चेंज कर दिया। उसके बाद इन दोनों का एलसीएम लिया, एलसीएम लिया तो ये इस तरफ गुणा होगी और ये इस तरफ गुणा हो जाएगी, तो आएगा साइन टू की पावर एक्स कोस टू की power x plus h minus sine two की power x plus h cos two की पावर एक्स, अपॉन में ये दोनों गुणा हो जाएंगे। अब फॉर्मूला लगाएंगे साइन ए माइनस बी का, तो sine A into sine B minus cos A into cos B, तो sine A into cos B minus cos A into sine B, ऊपर दिख रहा है हमें, यहाँ पे टू है, ऊपर दिख रहा है, तो उसकी जगह अपन कर देंगे sine A minus B, A हो गया टू की पावर एक्स और बी हो गया टू की पावर एक्स प्लस एच, तो ऊपर चेंज हो जाएगा साइन Sine A minus B upon नीचे एज इट इज़ पड़ा रहेगा। ऊपर में से दो कॉमन ले लेंगे तो साइन वन माइनस टू की पावर एक्स ब्रैकेट इंटू हो जाएगा टू की पावर एक्स, यानी दो दो की पावर एक्स को कॉमन ले लिया तो यहाँ बचा वन और यहाँ बचा दो की पावर एच। तो ये हमारा उत्तर आएगा एग्जाम्पल नंबर छः का। एग्जाम्पल नंबर सात है del sine h A plus B x bracket में है। अब इस पूरे फंक्शन पर डेल ऑपरेट करवाना है तो डेल ऑपरेट करवा देंगे, एक्स पर ऑपरेट होगा, एक्स प्लस एच आएगा, उसके बाद माइनस एक्स आएगा, एक्स प्लस एच आ गया, उसके बाद में माइनस का एक्स आ गया, सेम एज इट इज़ है। अब इसको बी को अंदर गुणा कर देंगे तो B x plus B h minus sine h as it is पड़ा है, ये एज इट इज़ पड़ा है। फिर sine h A plus B x को ए मान लेंगे और बी एच को मान लेंगे बी, माइनस का sine h A plus B x, यानी ये आ गया ए। तो यहाँ फॉर्मूला बन रहा है sine hyperbola A plus B का, sine hyperbola A plus B का फॉर्मूला बन रहा है। उसका फॉर्मूला होता है sine hyperbola A cos hyperbola B plus cos hyperbola A sine hyperbola B. ये फॉर्मूला आप लोगों को याद कर लेना है, sine A into cos B plus cos A into sine B, उसमें सिर्फ हाइपरबोला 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 लगाना है सभी में। तो sine A into cos B plus cos A into sine B minus का ये एज इट इज़ पड़ा है। अब देखिए sine hyperbola A plus B x as it is पड़ा है और कोस हाइपरबोला बी एस था, कोस हाइपरबोला बी एस है, तो दोनों में से ये कॉमन लिया है, दोनों में से कॉमन लिया है, sine hyperbola A plus B x common लिया है, तो यहाँ बचेगा cos hyperbola B h minus और दूसरे वाले में बचेगा माइनस का वन, फिर plus cos hyperbola A plus B h sine hyperbola B h as it is पड़ा है, sine hyperbola A plus B x और ये cos hyperbola B h minus one है वो चेंज हो जाएगा साइन में, तो two sine h square B h upon two. ये देखिए नीचे दोनों फॉर्मूले लिखे हुए हैं, कोस हाइपरबोला टू थीटा बराबर one plus two sine hyperbola square theta sine hyperbola two theta बराबर two sine hyperbola theta cos hyperbola theta, तो इससे ये चेंज हो गए, plus cos hyperbola A plus B x, ये साइन हाइपरबोला टू थीटा था उसमें फॉर्मूले में, यहाँ पे थीटा है तो थीटा बाई टू हो जाएगा, ठीक है। तो cos hyperbola A plus B x as it is पड़ा है, two sine hyperbola B h upon two, यानी थीटा इसमें बी एच हो गया और cos hyperbola B h upon two, same ये दोनों फॉर्मूले लगाए हैं, पहले वाले में ये कोस का लगाया, दूसरे वाले में साइन का लगाया।
आगे देखिए two sine hyperbola b h upon two, ये बाहर पड़ा है, ये बाहर पड़ा है दोनों में। देखिए two sine hyperbola b h upon two और यहाँ पे कहाँ है two sine hyperbola b h upon two, common ले लिया तो अंदर बचा sine hyperbola b h upon two sine hyperbola a plus b x plus cos hyperbola a plus b x cos hyperbola b h upon two, फिर two sine hyperbola b h upon two. तो अब ये वाला क्या कौन सा फॉर्मूला बन रहा है, ये कोस ए प्लस बी वाला फॉर्मूला बन रहा है, sine A into sine B plus cos A into cos B, sine A into sine B plus cos A into cos B, या कोस ए इसे मान लो बी इसे मान लो, क्योंकि इसमें A B h upon two है तो इसमें भी A B h upon two रहेगा। बात है हाइपरबोला की, तो हाइपरबोला वाला फॉर्मूला आ जाएगा cos hyperbola a plus b sine hyperbola a sine hyperbola b plus cos hyperbola a cos hyperbola b. Formula लगाएंगे cos hyperbola a plus b का, तो ये हमारा उत्तर है उदाहरण नंबर सातवें का। अब है उदाहरण नंबर आठवां, तो डेल लॉग एफ एक्स बराबर log one plus del f x upon f x. तो डेल लॉग एफ एक्स का निकालेंगे तो log f x plus h, सबसे पहले डेल ऑपरेट करवा दिया इस पूरे फंक्शन पर, पूरे फंक्शन पर करवाएंगे तो log f x plus h minus का लॉग एफ एक्स आएगा। उसके बाद में क्या होगा कि log f x plus h ये माइनस है तो ये इसके अपॉन में आ जाएगा, ठीक है। फिर log x plus h, x plus h पे भी एक बार ऑपरेट करवाएंगे तो f x plus h minus का एफ एक्स प्लस का एफ एक्स जोड़ दिया, ऑपरेट नहीं करवाया, इसमें जोड़ा है एफ एक्स को एक बार जोड़ा एक बार घटाया है, तो जोड़ा और घटाया क्यों है वो आगे समझ में आएगा। लॉग डेल एफ एक्स, क्योंकि इसे डेल एफ एक्स बनाना है, डेल एफ एक्स का मान कितना था, log f x plus h minus का लॉग एफ एक्स था, तो log f x plus h minus का एफ एक्स, तो इन दोनों को अलग अलग नीचे वाला पड़ा रहेगा, इन दोनों को अलग करेंगे तो ये लॉग और ये इतना क्या बन जाएगा डेल एफ एक्स और ये वाला एफ एक्स बच जाएगा, ठीक है, अपॉन एफ एक्स। तो लॉग अब एफ एक्स एफ एक्स का दे दिया भाग, भाग दे दिया ये एफ एक्स एफ एक्स हो गए, कट गए, वन हो गया, plus del f x upon f x, del f x upon f x, ये हो गया इसका आंसर एग्जाम्पल नंबर एट का। अब एग्जाम्पल दूसरे स्टार्ट हो गए, एग्जाम्पल नंबर वन, तो बुक में देखते हैं कहाँ से स्टार्ट है एग्जाम्पल नंबर वन। पेज नंबर नाइन पे जो एग्जाम्पल दे रखे हैं वो एग्जाम्पल नंबर स्टार्ट हो रहे हैं अभी। तो nabla x square plus two x वाला पेज नंबर नाइन से स्टार्ट हो रही है एग्जाम्पल।
तो हमारे पास आएगा nabla x square plus two x. तो नेबला को ऑपरेट करवा देंगे x square plus two x पर, तो x square plus two x minus bracket x minus h का होल स्क्वायर प्लस का टू एक्स माइनस एच, ये हो जाएगा। ठीक है, फिर इन दोनों को सॉल्व कर लेंगे, x square plus two x minus a minus b का होल स्क्वायर फॉर्मूला लगाएंगे, ये खुल जाएगा। फिर टू को अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे, two x minus two h. ठीक है, अब ये माइनस अंदर गुणा करवाएंगे, गुणा करवाएंगे तो जो कटना है वो कट जाएगा और जो जुड़ना है वो जुड़ जाएगा। उसके बाद में लास्ट आंसर आएगा two h x plus two h minus का एच स्क्वायर, एकदम सिंपल सा है। अब एग्जाम्पल नंबर टू है नेबला कॉस एक्स। तो नेबला को ऑपरेट करवाना कॉस एक्स पर, तो cos x minus cos x minus h हो जाएगा। तो cos A minus cos B वाला फॉर्मूला बन रहा है, तो two sine A plus B upon two sine B minus A upon two sine B minus A upon two है। तो two sine A plus B upon two sine B minus A upon two, x से एक्स कट जाएगा इसमें और इसमें जुड़ जाएगा, तो two sine two x minus h upon two sine minus का एच अपॉन टू। तो अब माइनस बाहर लेंगे, माइनस बाहर ले लेंगे, इससे माइनस बाहर लेंगे, तो two sine x minus h upon two sine h upon two, ये वाला माइनस है वो बाहर ले लिया, और यहाँ पे क्या किया, दो का भाग दे दिया तो एक्स बच गया माइनस का h upon two sine h upon two, ये आ गया आंसर एग्जाम्पल नंबर टू का। वो आगे एग्जाम्पल ये कौन सा है, डेल, पेज नंबर टेन पे दिया हुआ example del three x plus cos x, page number ten पे del three x plus cos x है। तो डेल को ऑपरेट करवाएंगे three x plus cos x पर, पहले थ्री एक्स पर ऑपरेट होगा उसके बाद में कॉस एक्स पर ऑपरेट होगा, तो थ्री कांस्टेंट बाहर चला जाएगा, डेल एक्स पर ऑपरेट होगा, ये ऐसा लिखा हुआ है। ठीक है, प्लस डेल कॉस एक्स, पहले डेल को एक्स पे ऑपरेट करवाएंगे, तो एक्स पे ऑपरेट करवाने पे क्या होता है, एक्स प्लस एच माइनस का एक्स होता है, three x plus h minus का एक्स प्लस कोस पे ऑपरेट करें, cos x plus h minus का कोस एक्स, एक्स से एक्स कट जाएगा, थ्री एच बच जाएगा इसमें से, प्लस का यहाँ पे क्या किया इसने चेंज कर दिया, cos x plus h minus का कोस एक्स है, तो साइन में चेंज कर दिया ये cos A minus cos B में, बी के फॉर्मूले से, तो two sine A plus B upon two sine B minus A upon two, three h plus two sine x, x plus h upon two, x plus h upon two sine minus का एच अपॉन टू, एक्स से एक्स कट जाएगा, एच अपॉन टू हो जाएगा। ठीक है, three h minus two sine x, two sine x plus h upon two sine minus का एच अपॉन टू आएगा इसका आंसर। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल दिया हुआ आपके एग्जाम्पल सभी कंप्लीट करवाएंगे। Del square E page number eleven पे आपके दे रखा है del square upon E x cube, इसमें एच क्या है, एच बराबर एच का मान है एक। ये एग्जाम्पल किया हुआ है पेज नंबर ग्यारह पे। Del square upon E x cube h दे रखा है, ए का मान ज्ञात करें। तो डेल बराबर होता है ई माइनस आई। प्रॉपर्टीज आपको पढ़ाई नहीं, आगे पढ़ाएंगे तो ये वाला क्लियर हो जाएगा आपके। एक बार आप मान के चलो कि डेल का मान होता है वो ई माइनस आई भी लिख सकते हैं उसकी जगह। तो इसने क्या किया, डेल की जगह ई माइनस आई लिख दिया, होल स्क्वायर है, ई है, एक्स क्यूब है, ठीक है। अब ए माइनस बी का फॉर्मूला लगा दिया, ई स्क्वायर माइनस का टू ई आई प्लस का I upon E into x cube है। अब ई का भाग दे देंगे, इसमें यहाँ ई बचेगा, यहाँ टू आई, यहाँ plus I upon E, plus I upon E. I का मान हमेशा एक लेना है। इस प्रकार के क्वेश्चंस में जब भी, भी आई लेंगे अपन तो उसका मान हमेशा एक लेंगे, ये याद रखना है। आई का मान एक ले लिया। अब एक्स क्यूब को अंदर गुणा करेंगे, ई एक्स क्यूब माइनस का टू एक्स क्यूब प्लस का E inverse x cube, E को ऊपर ले गए तो इनवर्स हो गया, इनवर्स के एक्स क्यूब से गुणा करवा दी। अब ई का फंक्शन पता था, ई किसी फंक्शन पर किस प्रकार से ऑपरेट होता है, तो एक्स क्यूब पे ऑपरेट हो रहा है तो एक्स प्लस वन का क्यूब माइनस का टू एक्स क्यूब हो जाएगा, प्लस का एक्स माइनस वन का होल क्यूब होगा। तो इन पूरे को खोलने पर क्या आएगा हमारे पास, x cube plus one plus three x square plus three x minus two x cube plus x cube minus का वन माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का थ्री एक्स। तो फाइनली आंसर आ जाएगा सिक्स एक्स, इस पूरे एग्जाम्पल का आंसर। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल आपको मिलेगा पेज नंबर, एग्जाम्पल सारे करेंगे, एक भी नहीं छोड़ना है। पेज नंबर ट्वेल्व पे एग्जाम्पल दिए हुए आपके, पेज नंबर ट्वेल्व एग्जाम्पल मान ज्ञात कीजिए डेल ई की power a x log b x, del E की power a x log b x का मान ज्ञात कीजिए। तो del f x dot g x, अब इसे f x dot g x वाले फॉर्मूले से करेंगे। तो ये f x dot g x का फॉर्मूला पीछे बताया था, f x plus h del g x, पहले जी एक्स पे ऑपरेट होगा डेल, उसके बाद में एफ एक्स पे ऑपरेट होगा। जी एक्स पे ऑपरेट होगा तो एक्स के एफ एक्स में एक्स प्लस एच हो जाएगा और एफ एक्स में ऑपरेट होगा तो g x as it is रहेगा। तो इसमें एफ एक्स कौन सा है, जी एक्स कौन सा है वो बताऊंगा। एफ एक्स होगा ई की पावर ए एक्स और जी एक्स होगा लॉग बी एक्स।
एफ एक्स है ई की power a x, g x है लॉग बी एक्स। तो डेल एफ एक्स बराबर <clears throat> पहले एफ एक्स का सोल्व करते हैं। डेल एफ एक्स बराबर ई की power a x plus h minus e की पावर ए एक्स बराबर ई की पावर ए एक्स को कॉमन ले लिया तो यहाँ बचा ई की पावर ए एच माइनस का वन। फिर डेल को जी एक्स पर ऑपरेट करवाएंगे, जी एक्स का मान है लॉग बी एक्स, तो लॉग बी एक्स की जगह हो जाएगा एक्स प्लस एच माइनस का एक्स, ठीक है। तो लॉग कॉमन ले लिया दोनों में से, one plus h upon x बच गया अंदर से। अब ये मान रखेंगे उस संयुक्त में, डेल ई की power a x log b x. अब ये फॉर्मूला लगा दिया एफ एक्स प्लस एच, ये देखो एफ एक्स है, f x plus h log one plus h upon two plus log b x dot e की पावर एक्स और ई की पावर ए एच माइनस का वन। तो ये आप लोगों के समझ में आ गया होगा। ई की पावर ए एक्स को कॉमन ले लेंगे तो यहाँ बचेगा ई की power a h log as it is plus का प्लस लॉग बी एक्स का बी एक्स ई की power h minus one as it is e की पावर ए एक्स बाहर आ गया। तो ये हो गया इसका आंसर। अब नेक्स्ट उदाहरण दिया हुआ है पेज नंबर थर्टीन पे। पेज नंबर थर्टीन पे ये उदाहरण अपन कर रहे हैं। डेल ब्रैकेट में टू की power x upon x plus one का फैक्टोरियल, एच का मान दे रखा है एक। तो डेल ऑपरेट करवाएंगे। अब इस टू एक्स को मान लिया एफ एक्स और इस नीचे वाले एक्स प्लस वन को फैक्टोरियल को मान लिया जी एक्स। ये formula f x upon g x वाला याद होना चाहिए डेल अगर ऑपरेट हो तो। तो g x del f x minus का f x del g x upon g x plus h into g x. तो एफ एक्स माना है टू की पावर एक्स को ऊपर वाले को और जी एक्स माना है नीचे वाले को एक्स प्लस वन का फैक्टोरियल। तो डेल एफ एक्स सर्वप्रथम निकालेंगे तो टू की power x plus one, h की जगह आ गया वन माइनस का two x, del g x बराबर x plus two factorial minus x plus one factorial. तो del f x upon g x का फॉर्मूला लगाएंगे, फॉर्मूले में सीधे पुट कर देंगे। जी एक्स की जगह जी एक्स आ जाएगा x plus one factorial, del f x अपने निकाला हुआ है तो ये मान रख देंगे यहाँ पे, ये रख दिया। उसके बाद माइनस का माइनस, फिर एफ एक्स की वैल्यू रखेंगे यहाँ पे और फिर डेल जी एक्स की वैल्यू रख देंगे। अपॉन में क्या है g x, g x as it is पड़ा है और f g x plus h रखेंगे। जी एक्स प्लस एच यानी वन प्लस वन हो गया टू। तो टू की पावर एक्स ऊपर से कॉमन लेंगे तो x plus one factorial minus x plus one factorial minus x plus two factorial plus x plus one factorial upon x plus two factorial x plus one का फैक्टोरियल।
टू की पावर एक्स ब्रैकेट में बचा एक्स प्लस वन का factorial minus x plus two into x plus one का फैक्टोरियल प्लस एक्स प्लस वन का फैक्टोरियल एक्स प्लस वन का फैक्टोरियल और एक्स प्लस टू का फैक्टोरियल। चेंजिंग कहाँ की है, चेंजिंग इसमें की है एक्स प्लस टू फैक्टोरियल में एक्स प्लस वन फैक्टोरियल भी काउंट होता है। तो टू की पावर एक्स में x plus one factorial, two की power x as it is पड़ा है, एक्स प्लस वन फैक्टोरियल को कॉमन ले लिया ऊपर से, तो यहाँ बचा वन और यहाँ बचा वन, वन और वन हो गए टू, नहीं एक्स माइनस टू और x plus one as it is common आ गया, तो एक्स माइनस एक्स और माइनस टू तो इससे बच गए, और ये वन और वन हो गए टू, तो टू से टू कट जाएगा, माइनस एक्स अंदर बचेगा और नीचे एज इट इज़ है, तो माइनस एक्स अंदर से बच गया और नीचे एक्स प्लस वन फैक्टोरियल से एक्स प्लस वन फैक्टोरियल कट गया और नीचे बचा एक्स प्लस टू फैक्टोरियल, तो ये आंसर होगा इसका। अब देखिए एग्जाम्पल थे उतने तो कर लिए, अब आगे कुछ महत्वपूर्ण परिणाम परिणाम है तो वो करेंगे। नंबर एक है चरों के सापेक्ष डेल नेबला तथा ई क्रम विनिमय नहीं होते हैं, चरों के सापेक्ष नहीं होते हैं। जैसे अर्थात यू एक्स बराबर f x into g x, दो फंक्शन को गुणा की तो वो डेल यू एक्स के बराबर नहीं होगा। कहने का मतलब है कि इन दोनों की गुणा करने पर डेल यू एक्स के बराबर होता है नहीं होता, ये नहीं होता है अगर ये ऑपरेट करवा दे तो। उसी की जगह नेबला ऑपरेट करवा दे तो भी नहीं होगा और ई ऑपरेट करवाए तो भी नहीं होगा। जैसे डेल यू एक्स का मान अलग आएगा और और del f x into g x का मान अलग आएगा, क्योंकि इसका एक फॉर्मूला ही अलग होता है। इसी प्रकार से ई यू एक्स बराबर नहीं होगा f x E g x के। नंबर दूसरा है परिणाम ई स्क्वायर एफ एक्स है जो बराबर नहीं होगा ई एफ एक्स के होल स्क्वायर के, ये ध्यान रखना है। यदि डेल एफ एक्स बराबर जीरो हो, इसका अर्थ यह नहीं है कि डेल बराबर जीरो या एफ एक्स बराबर जीरो। इन डेल एफ एक्स का मान जीरो दे रखा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि डेल बराबर जीरो है और एफ एक्स बराबर जीरो है। अब देखिए कुछ संकारक आते हैं, मैंने बताया था जैसे डेल को लिखना है ई प्लस आई या कुछ भी मान लिया, तो वो अब मैं आपके क्लियर कर दूंगा। पहला संकारक है ई बराबर आई प्लस डेल या डेल बराबर ई माइनस आई, डेल बराबर ई माइनस आई, तो ये चीज़ याद रखनी है, ई बराबर आई प्लस डेल, जहाँ आई क्या है तत्समक संकारक है, तत्समक संकारक है। अब इसका प्रूफ देख लो, डेल एफ एक्स का मान आएगा f x plus h minus का एफ एक्स और ई एफ एक्स का मान आएगा एफ एक्स प्लस एच, ठीक है। तो डेल एफ एक्स बराबर ई एफ एक्स माइनस का आई एफ एक्स आएगा, डेल एफ एक्स बराबर ई एफ एक्स माइनस का आई एफ एक्स आएगा, तो डेल बराबर ई माइनस आई हो गया, इसका मान होता है ई और इसका मान होता है आई, एफ एक्स एफ एक्स सारे तीनों कट गए, समझ रहे हो। अब देखिए उसके बाद में एक एग्जाम्पल दिया हुआ है यू जीरो यू वन, पेज नंबर फोर्टीन पे देखिए, पेज नंबर फोर्टीन, फोर्टीन पे ये चीज़ मैंने करवा दी, पेपर में आने लायक थी। संकारकों में संबंध, तो ई बराबर आई प्लस डेल होता है और डेल बराबर ई माइनस आई होता है। इसमें तीन लाइनें दी हुई है, तो तीन लाइनें भी लगा सकते हो आप लोग, दो की जगह तीन लाइनें लगानी है, मैंने दो लगाई हुई है। तो इसका प्रूफ मैंने समझा दिया। अब एक एग्जाम्पल दिया हुआ है नीचे, यू जीरो बराबर एक है, यू वन बराबर ग्यारह, यू टू बराबर इक्कीस, यू थ्री का मान है अट्ठाईस और यू फोर का मान है उनतीस। तो हमें कहा गया है कि डेल की पावर चार यू जीरो का मान ज्ञात करो, डेल की पावर चार यू जीरो, तो डेल की जगह ई माइनस आई पुट कर देंगे कि घात चार यू जीरो। अब इसमें डेल की पावर चार को कैसे सोल्व करेंगे, तो इससे सोल्व करने के लिए एक त्रिभुज बनाना पड़ेगा। देखिए दोस्तों, ई माइनस आई की घात चार है, यू जीरो है, तो इसमें ए माइनस बी का घात चार वाला फॉर्मूला नहीं लगेगा, इसमें पास्कल ट्रायंगल से ये सॉल्व किया हुआ है। ध्यान से सुनिए, पास्कल ट्रायंगल से पास्कल ट्रायंगल कैसे बनाते हैं और कैसे इस पे ऑपरेट कर लगाते हैं तो वो देखिए। तो ये है पास्कल ट्रायंगल अपना। सबसे पहले यहाँ पे एक रखेंगे और यहाँ पे भी एक एक रखेंगे। यहाँ पे एक एक रखते ही हमारे पास फॉर्मूला बन गया ए प्लस बी का, ए प्लस बी की घात एक का, यानी एक और एक। अब इन एक और एक को जोड़ दिया, दो हो गए। उसके बाद में एक एक और लगा दिया, एक एक और लगा दिया। उसके बाद में क्या है, क्या है कि इन दोनों को जोड़ दिया, तीन आया, इन दोनों को जोड़ दिया, तीन आया। उसके बाद एक एक और लगा दिया। अब क्या, इन दोनों को जोड़ दिया, चार आया, इन दोनों को जोड़ा छः आया, और इन दोनों को जोड़ा चार आया। ये तीन चार छः चार आ गए। उसके बाद में एक एक और लगा दिया, लगा दिया। अब देखिए चार और एक होता है पाँच, और छः और चार हो गया दस, छः और चार हो गया दस, और चार एक पाँच, इतने आगे। उसके बाद एक एक और लगाएंगे। तो इस प्रकार से ये पास्कल ट्रायंगल आगे आगे बढ़ता जाएगा, समझ रहे हो। एक और एक को जोड़ा दो, उसके बाद एक एक लगा दिया। सबसे पहले तीन चीज़ तो याद होनी चाहिए, एक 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 लिखना है सीधा ट्रायंगल में। उस इन दो को जोड़ा, एक एक को जोड़ा, दो आ गया, फिर बाहर एक एक लगाना है, फिर इन दो को जोड़ा तीन, इन दो को जोड़ा तीन, एक एक बार लगा दिया। तो फॉर्मूला बन जाएगा, यहाँ से तो बनेगा ए प्लस बी का, और यहाँ बनेगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, फिर ए प्लस बी का whole cube, A plus B का होल की पावर चार, और ए प्लस बी का होल की पावर पाँच, A plus B whole power छः। ठीक है, छः तक बना लिया, बना लिया। तो ये फॉर्मूला बन गया अपना। अब इसको ऑपरेट कैसे करेंगे, ऑपरेट ऐसे करेंगे जैसे मान लिया ए प्लस बी आया, ए प्लस बी की घात आ गया तीन, ये वाला फॉर्मूला आ गया अपने, ई में आ गया ई प्लस आई की घात ई प्लस आई की घात चार है, क्वेश्चन में दे रखा है ई माइनस आई की घात चार है, तो ई प्लस आई की घात चार होगा तो यहाँ पे एक चार छः चार एक लेंगे। तो उसमें एक का मतलब क्या है कि घाते तो घटते हुए क्रम में लगाएंगे और ये आगे गुणांक में एक चार छः चार एक लगा देंगे। जैसे वहाँ पे था ई माइनस का आई था, आई था, तो हमने क्या किया है देखो एक चार छः चार एक, ये याद रखना है, एक चार छः चार और एक, ठीक है। ये तो अपन आगे लगाएंगे गुणांक में एक चार छः चार एक गुणांक में लगाएंगे। उसके बाद क्या करेंगे, ई की घात यहाँ पे चार दे रखी है तो ई की घात चार, ई की घात तीन, ई की घात दो, ई की घात एक और ई की घात जीरो का मतलब होता है आई, लास्ट में लगा देंगे आई। इस प्रकार से घात घातें हो जाएगी इसकी घटते हुए क्रम में, और गुणांक पास्कल ट्रायंगल से लगाने हैं एक चार छः चार एक। अब फॉर्मूला उसमें प्लस में था तो सभी वैल्यूज़ प्लस में आनी चाहिए आगे, प्लस प्लस प्लस, लेकिन यहाँ पे माइनस है, माइनस है तो अल्टरनेट एक प्लस लगाएंगे एक माइनस लगाएंगे, यहाँ पे प्लस लगाएंगे, उसके बाद यहाँ पे माइनस, फिर प्लस, फिर माइनस, फिर प्लस, इस प्रकार से ये फॉर्मूला चलेगा। क्लियर हुआ? नहीं हुआ तो एक बार और ध्यान से देख लेना। फिर देखिए ई की घात चार है, माइनस चार ई की घात तीन प्लस छः ई की घात दो माइनस का चार ई प्लस का एक आई, ये हो गया। अब यू चार दे रखा है अपने को, ई की घात चार को क्वेश्चन में U one, U two, U three, U four दे रखी है वैल्यूज, ई की तो दे नहीं रखी है, तो घात चार है तो उसकी जगह यू चार का मान रख देंगे। तो घात चार है तो यू चार माइनस चार का चार, फिर ई की क्यूब है तो यू थ्री लिख देंगे यहाँ पे प्लस का छः, ई स्क्वायर है तो you to लिख देंगे माइनस का चार, और ई है तो you one लिख देंगे प्लस, और यहाँ पे क्या था ई की पावर जीरो थी उसे आई लिखा था, तो ई की पावर जीरो के अपन अपने ई की पावर जीरो की जगह अपन लिख देंगे you zero. अब इन सभी की वैल्यूज़ रख के आगे गुणा करके सोल्व करने पर हमारे पास आएगा जीरो, तो डेल की पावर चार you zero का मान आएगा जीरो। समझ गए? ये था एग्जाम्पल। बीच में हम चल रहे थे संकारकों में संबंध में, तो E इंटू डेल बराबर डेल इंटू ई के मान के बराबर होता है। तो ई बाहर पड़ा है, डेल कोई फंक्शन ले लिया एफ एक्स, एफ एक्स पर अपन डेल ऑपरेट करवाएंगे तो f x plus h minus का एफ एक्स, और अब इस दोनों पर ई ई ऑपरेट करवाएंगे, ई पहले पे ऑपरेट करवाएंगे, ई बी दूसरे पर ऑपरेट करेंगे। ई ऑपरेट करवाने पे क्या होगा, x plus h plus h आ जाएगा एक, यानी एफ एक्स पर ई ऑपरेट कराते हैं तो एक्स प्लस एच आता है, तो यहाँ एफ एक्स पूरा एक्स ये है एफ एक्स, तो इसमें एच और जुड़ जाएगा, और यहाँ पे एक्स ये है तो इसमें एच जुड़ गया, तो x plus two h minus का एफ एक्स प्लस एच, तो ये क्या हुआ, ये किसका मान है, f x plus two h minus f x plus h, ये मान है del f x plus h का, del f x plus h का मान है ये। ये कैसे है भाई, डेल इस पे ऑपरेट करो, एक्स प्लस एच माइनस का एफ एक्स था, तो यही तो किया एक्स प्लस एच यानी टू एच माइनस का एफ एक्स, तो ये मान हो गया del f x plus h का। तो इसे अपन डेल ई एफ एक्स भी लिख सकते हैं, ई एफ एक्स भी लिख सकते हैं। ई पर एफ एक्स ऑपरेट होता है तो x f x plus h आता है, एफ एक्स प्लस एच आता है, तो इसकी जगह अपन ने लिख दिया ई एफ एक्स, इस पूरे की जगह लिख दिया एफ एक्स प्लस एच की जगह लिख दिया ई एफ एक्स, क्योंकि ये हमें यूज में लेना है। तो डेल ई एफ एक्स आ गया हमारे पास। लिया क्या था, ई डेल एफ एक्स लिया था और लेकर आगे डेल ई एफ एक्स। इसका मतलब है एफ एक्स से एफ एक्स कट जाएगा तो ई डेल बराबर डेल ई बचेगा, ई डेल बराबर डेल ई बचेगा। नंबर सी प्रॉपर्टी है, ई नेबला बराबर होता है नेबला ई के बराबर होता है डेल के। ई नेबला को एफ एक्स पे ऑपरेट करवाएंगे, फिर हम लेके आएंगे क्या, डेल ई नेबला लेके चले थे फंक्शन पे ऑपरेट करवाते हुए, और डेल ने डेल एफ एक्स लेके आ जाएंगे, तो ई नेबला बराबर हो जाएगा डेल के, ई नेबला बराबर हो गया डेल के, और फिर डेल इंटू ई भी नेबला इंटू ई भी डेल के बराबर होता है। तो ई नेबला एफ एक्स, पहले नेबला को एफ एक्स पे ऑपरेट करवाएंगे, नेबला को एफ एक्स पे ऑपरेट करवाएंगे, ई बाहर रखेंगे, ई बाहर पड़ा है, नेबला ऑपरेट हुआ, f x minus f x minus h बच गया, फिर ई दोनों से गुणा हो जाएगा, गुणा होने पर दोनों में अलग अलग ई ऑपरेट होगा, तो एक्स प्लस एच माइनस का एफ एक्स प्लस एच, इसमें प्लस एच होगा तो एच से एच कट जाएगा, एक्स बचेगा, तो f x plus h minus का एफ एक्स मान किसका होता है, डेल एफ एक्स का होता है। तो दोनों तरफ से एफ एक्स और एफ एक्स कट गए, ये देखिए इस तरफ था ई नेबला एफ एक्स और इस तरफ था बराबर के डेल एफ एक्स, तो एफ एक्स से एफ एक्स कट गई, तो ई नेबला बराबर डेल बच गया, तो ई नेबला बराबर डेल, ये संबंध एक आ गया। दूसरा संबंध निकालना है, नेबला इंटू ई बराबर डेल आना चाहिए, तो नेबला इंटू ई फंक्शन पे ऑपरेट करवाएंगे और लाना क्या है, डेल लाना है। तो अब देखिए डेल नेबला ई पर, ई एफ एक्स पर ऑपरेट होगा। सबसे पहले ई ऑपरेट होगा एफ एक्स पर, नेबला बाहर पड़ा, ई ऑपरेट हो गया एफ एक्स पर, एफ एक्स प्लस एच आ गया। अब नेबला ऑपरेट होगा एक्स प्लस एच पर, तो F x plus h minus का एफ एक्स माइनस एच और माइनस एच, यह प्लस एच और माइनस एच है, F x plus h minus h, तो F x plus h minus का एफ एक्स बच गया, एच से एच कट गया, एक प्लस का है और एक माइनस का है, कट गया, तो F x plus h minus का एफ एक्स बच गया। तो ये क्या होता है, ये डेल एफ एक्स होता है। तो, तो नेबला ई एफ एक्स बराबर del F x, F x से एफ एक्स कट हो जाएगा, नेबला इंटू ई बराबर डेल हो जाएगा। तो समीकरण एक और दो से हम कह सकते हैं कि ई इंटू नेबला बराबर nabla into E, E into nabla बराबर नेबला इंटू इंटू ई बराबर डेल के होता है, यानी ये तीनों बराबर होते हैं आपस में। अब इसके बाद में आगे एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, example number two page number fifteen पर, पेज नंबर फिफ्टीन पे एग्जाम्पल दिया हुआ है। डेल की पावर आर वाई के बराबर नेबला की पावर आर वाई के प्लस आर, ये दोनों बराबर होते हैं, सिद्ध करना है। डेल की पावर आर, आर है ये गामा है, वाई के प्लस गामा बराबर नेबला की power gamma Y के प्लस गामा बराबर नेबला की पावर गामा इंटू ई की पावर गामा इंटू वाई के, ऐसा लिख सकते हैं इसे। अब देखिए नेबला इंटू ई को गुणा कर दिया, गामा ऊपर पावर लगा दी और वाई की पावर वाई के है, ठीक है, वाई के है। तो नेबला इंटू ई क्या होता है, पीछे ही पढ़ा था, नेबला इंटू ई बराबर डेल होता है, तो डेल की पावर गामा वाई के, डेल की पावर गामा बराबर वाई के, ये हमें सिद्ध करना था, डेल की power gamma into Y के। हम ये लेके चले थे और ये लेकर आ गए, दोनों बराबर हो गए। ये समझ में आया कि नहीं आया, बता देना कमेंट में। प्रॉपर्टी डी है नेबला बराबर del E inverse, nabla F x पर ऑपरेट करवाएंगे, एफ एक्स माइनस का एफ एक्स माइनस एच, तो del F x minus h आ जाएगा। तो ये मान हो गया डेल का एफ एक्स माइनस एच का, तो डेल का डेल पड़ा है, एफ एक्स माइनस एच को अपन ई इनवर्स एफ एक्स भी लिख सकते हैं। तो हमें यही करना था, डेल बराबर आना चाहिए था, नहीं नेबला बराबर आना चाहिए था डेल ई इनवर्स, नेबला बराबर डेल ई इनवर्स, ये आ गया।
थोड़ा दिमाग लगाओगे तो समझ आ जाएगा। अब नेबला बराबर आई माइनस ई इनवर्स या ई इनवर्स बराबर I minus nabla. Nabla F x ले लिया अपने, F x minus F x minus h होता है इसका मान। एफ एक्स बार पड़ा माइनस, यहाँ पे ई इनवर्स एफ एक्स भी लिख सकते हैं एफ एक्स माइनस एच की जगह। दोनों में से एफ एक्स कॉमन ले लिया, वन माइनस ई इनवर्स बचा। इस तरफ था नेबला एफ एक्स बराबर वन को आई लिख सकते हैं, पीछे भी बताया था पास्कल ट्रायंगल में, तो I minus E inverse into F x बच गया। एफ एक्स एफ एक्स कट जाएगा, नेबला बराबर आई माइनस ई इनवर्स, ये हो गया अपना ई संकारक, संकारकों के प्रॉपर्टी। डेल माइनस नेबला बराबर नेबला इंटू डेल होता है। पहले राइट हैंड साइड को लेंगे, डेल इंटू नेबला को एफ एक्स पर ऑपरेट करवाएंगे। सबसे पहले नेबला ऑपरेट होगा एफ एक्स पर, नेबला ऑपरेट हुआ तो F x minus F x minus h आया। उसके बाद दोनों पर अलग अलग डेल ऑपरेट करवा देंगे, तो इस पर डेल ऑपरेट कराया F x plus h minus का एफ एक्स, और इस पर डेल ऑपरेट करवाया F x minus h plus h minus का F x minus h, h से एच कट जाएगा, एक्स बच जाएगा एफ एक्स, और प्लस हो गया एफ एक्स माइनस एच, क्योंकि बाहर था माइनस, माइनस अंदर गुणा हुआ तो यहाँ माइनस आ गया और यहाँ आ गया प्लस। इस तरफ एज इट इज़ पड़ा है। अब देखिए दोनों में से कुछ कट रहा है, ये दोनों जुड़ रहे हैं और ये भी दोनों जुड़ रहे हैं, तो क्या आएगा यहाँ देखें F x plus h minus का एफ एक्स माइनस का F x minus F x minus h, ठीक है। तो डेल एफ एक्स माइनस का नेबला एफ एक्स इसे लिख सकते हैं, दोनों को आगे पीछे कर दिया, इस पूरे को डेल एफ एक्स लिख दिया माइनस इस पूरे को क्या माइनस कॉमन लिया अंदर से, पहले माइन पहले क्या किया था माइनस गुणा किया था, अब वापस माइनस बाहर ले लिया है, कॉमन ले लिया, कॉमन लेते ये क्या बन गया नेबला एफ एक्स बन गया, ये नेबला एफ एक्स का मान बन गया, तो यहाँ पे नेबला एफ एक्स लिख दिया। तो एफ एक्स दोनों में से कॉमन लेंगे, डेल माइनस नेबला, इस तरफ था डेल, हाँ इस तरफ del into nabla F x था और इस तरफ है del minus nabla F x, F x से एफ एक्स कट जाएगा, डेल इंटू नेबला बराबर डेल माइनस नेबला, ये संबंध अपने सिद्ध कर दिया। जी है I plus del bracket I minus nabla बराबर आई होता है, तो आई प्लस डेल बराबर ई होता है, ये तो पता ही ई बराबर आई प्लस नेबला होता है, आई प्लस नेबला बराबर ई होता है तथा आई माइनस नेबला बराबर ई इनवर्स होता है, ये पिछली प्रॉपर्टीज में पढ़ चुके हैं। तो I plus del into I minus nabla into F x का मान निकालेंगे, तो ये बन गया ई, ये बन गया ई इनवर्स एफ एक्स, ये बन गया ई इनवर्स, ये रहा, तो ई इंटू ई इनवर्स हो गया ई की पावर जीरो, ई की पावर जीरो यानी one F x, one F x आ गया।
वन एफ एक्स आ गया, तो एफ एक्स का मतलब आई होता है, वन एफ एक्स का मतलब आई होता है, तो आई आ गया। लेकर क्या चले थे, लेफ्ट हैंड साइड लेके चले थे, राइट हैंड साइड प्रूव कर दिया अपने। ये देखिए I plus del I minus nabla F x लेके चले थे और I F x लेकर आ गए, ये रहा आई, तो ये दोनों बराबर अपन ने सिद्ध कर दिया प्रॉपर्टी से। ई बराबर ई की घात एच डी बराबर आई प्लस डेल, डी बराबर होता है डी बाई डी एक्स, ये तो सभी को पता है, ये डी है, इसका मान है डी बाई डी एक्स अवकलन वाला, तो ई एफ एक्स बराबर एफ एक्स प्लस एच होता है। अब टेलर प्रमेय से सिद्ध करेंगे इसे। टेलर प्रमेय मैंने अभी तक पढ़ा ही नहीं है, टेलर प्रमेय आगे पढ़ाऊंगा, लेकिन अभी ध्यान देना आप लोगों को टेलर प्रमेय जितनी समझ आती है उतनी ठीक है, ये लास्ट प्रॉपर्टी है इसकी। तो F x plus h into f dash x plus h square upon factorial two f double dash x, इस प्रकार से चलेगी। एफ एक्स का एक बार अवकलन हुआ तो एच गुणा हुआ, दो बार अवकलन हुआ तो h square upon factorial two आया। तो एफ एक्स का एफ एक्स पड़ा है plus h f dash x को क्या लिखेंगे, डी ऑफ एफ एक्स, यानी एफ एक्स का डिफ्रेंशिएशन किया हुआ एक बार, h square upon factorial two as it is है, एफ डबल डैश को लिख दिया डी स्क्वायर एफ एक्स, यानी एफ एक्स का दो बार अवकलन किया हुआ है। तो सभी में से एफ एक्स कॉमन ले लेंगे, यहाँ बचेगा वन, यहाँ पे बचेगा एच डी और यहाँ बचेगा h square upon factorial two into d square, ऐसा आगे चलती रहेगी। तो ये क्या होगी, एक सीरीज बन गई। सीरीज किसकी बन गई, ई की घात एच डी की। तो ये सीरीज भी ध्यान में रखनी है। ई की घात एक्स की सीरीज क्या होगी, ई की घात एक्स की सीरीज होगी one plus x plus x square upon factorial two plus x cube upon factorial three, ऐसे आगे चलती जाएगी। तो ये सीरीज बन गई ई की घात एच डी की इंटू एफ एक्स। तो ई एफ एक्स बराबर आ जाएगा ई की घात H D into f x. E f x लेके चले थे अपन, उसके बाद टेलर प्रमेय से किया था, तो एफ एक्स एफ एक्स कट जाएगा, ई बराबर ई की घात एच डी आ जाएगा। ई बराबर ई की घात एच डी हो गया, समीकरण नंबर एक मानेंगे इसे। आधा काम अपना हो गया, ई बराबर ई की घात एच डी सिद्ध कर दिया अपन ने। अब करना है आई प्लस ए को इसके बराबर कर दो या इसके बराबर कर दो, एक ही बात है। तो अपन आई प्लस डेल को सिद्ध करेंगे, आई प्लस डेल से ई लेकर आएंगे, तो I plus del into F x पे ऑपरेट करवा देंगे, तो I F x plus del F x, I पे ऑपरेट करवाया एफ एक्स प्लस डेल पे ऑपरेट करवाया एफ एक्स प्लस एच माइनस का एफ एक्स, दोनों एफ एक्स एफ एक्स कट गए, एफ एक्स प्लस एच बचा, तो इसे अपन लिख सकते हैं ई एफ एक्स। लेके क्या चले थे I plus del F x, I plus del F x बराबर E F x, F x से एफ एक्स कट जाएगा, आई प्लस डेल बराबर ई। ये होगी समीकरण नंबर बी। ए क्या था, ई का मान ई की घात एच डी के बराबर था और यहाँ ई का मान आई प्लस डेल के बराबर है, तो ई का मान इन दोनों के बराबर हो गया, ई की घात एच डी के और आई प्लस डेल के। तो इसी के साथ आज का लेक्चर होता है समाप्त। कल अपन अंतरकले का अंतरकलन का मूल प्रमेय पढ़ेंगे।